Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं बयालीस इंच की dhoti salwar, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। आइए किस प्रकार से हम उसकी cutting करते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। ये मेरा कपड़ा है जो मैंने तीन मीटर कपड़ा लिया है और आप ध्यान रखें कि कपड़ा आपको डबल अर्ज का लेना है, तभी आप बयालीस इंच की dhoti salwar बना पाओगे। और सबसे पहले मैं कपड़े को फोल्ड करना आपको न्यूज़पेपर पे बताती हूँ। देखिए ये हमारा कपड़ा है और ये कपड़े का अर्ज है और ये हमारा तीन मीटर कपड़ा है। सबसे पहले हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद हमें इसे अर्ज में ऐसे तिरछा फोल्ड करना है। हमने इसे ऐसे तिरछा फोल्ड कर दिया है और इसी तरीके से आप कपड़े को फोल्ड कर लें और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे आप कट कर लें। ये मेरा कपड़ा है और कपड़े को भी सेम हमें ऐसे ही फोल्ड करना है। मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है और ये हमारी खुली साइड रहेगी और ये हमारी बंद साइड है। और हमने पहले कपड़े को फोल्ड किया था, फोल्ड करने के बाद हमने फिर इसे तिरछा फोल्ड किया था और ये हमने फोल्ड कर लिया है। और जो हमारा ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम बाद में कट कर लेंगे और पहले हम लेंथ लेते हैं। जैसे कि हम बयालीस इंच की salwar बना रहे हैं तो हम इसमें पैंतीस इंच ले रहे हैं। जो हमारे पार्ट्स की लेंथ है वो हम पैंतीस इंच ले रहे हैं। एक इंच सिलाई में चला जाएगा, चौंतीस इंच सिल के तैयार होगा और आठ इंच की हमारी बेल्ट सिल के तैयार होगी। टोटल बयालीस इंच की dhoti salwar सिल के तैयार होगी। और जैसे कि ये हमारी मोहरी आ रही है पौने सात के करीब, तो ऐसे ही हमें बंद साइड की तरफ से भी जितनी हमारी सीधी मोहरी आ रही है सात या पौने सात के करीब, ऐसे ही हमें बंद साइड से निशान लगाना है। और इसके बाद उस निशान को हम ऐसे मिलाएंगे, ऐसे हमें इसे ऐसे तिरछा मिलाना है बंद साइड की तरफ। जितनी हमारी मोहरी बैठती है उतना ही हम बंद साइड की तरफ से लेते हैं। यदि हम इसे ऐसे सीधा मिलाएंगे तो हमारा ये तिरछा आएगा, जैसे कि मैं आपको न्यूज़पेपर पे बताती हूँ। जैसे कि हमारी ये लेंथ है, ये हमारी छः इंच है, टोटल हमने जो पैंतीस इंच ली थी, ये हमारी मोहरी आ रही है पौने दो के करीब, जो हमारी पौने सात के करीब आई थी। ऐसे ही हम बंद साइड की तरफ से पौने दो के करीब लेंगे और इसे हम ऐसे सीधा करेंगे, सॉरी तिरछा, और इसे हम सीधा करेंगे। यदि हम इसे ऐसे जो हमने तिरछा किया है नीचे की तरफ, इसे हम कट करेंगे ऐसे जो हमने तिरछा किया था, तो हमारा ये सीधा आएगा मोहरी वाला हिस्सा। और यदि हम इसे ऐसे सीधा करेंगे तो ये हमारा ऐसे तिरछा आएगा।
तो ये ही अंतर है सीधी मोहरी निकालने का तरीका कि हम इसे ऐसे सीधा नहीं ले सकते क्योंकि ये हमारी तिरछी मोहरी आएगी और हम ऐसे जो इसे तिरछी करके cutting करते हैं तो हमारी सीधी आती है। और इसके बाद हम आसन पे निशान लगाएंगे। हम आसन की लेंथ ले रहे हैं नौ इंच के करीब, नाइन इंच के करीब हमें इसकी लेंथ लेनी है। और इसके बाद जो हम आसन की चौड़ाई लेंगे वो हम डेढ़ इंच के करीब ले रहे हैं। यदि आप हेल्थी हैं तो आप इसकी चौड़ाई जो हम डेढ़ इंच ले रहे हैं आप तीन इंच लें और लेंथ आप नौ के करीब ही लें। और ऐसे हम इसे ऐसे सीधा कर देंगे। और इसके बाद हम इसकी एक इंच के करीब गोलाई करेंगे ऐसे। और इसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम कट कर लेंगे, जैसे कि मैंने आपको न्यूज़पेपर पे बताया था। और हमने ये एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया है। इसमें से हम बेल्ट निकालेंगे और सबसे पहले हम मोहरी कट करेंगे, फिर हम आसन कट करेंगे। उससे पहले हम साइड में एक निशान लगाएंगे, जहाँ पे हम जो साइड में dhoti salwar के में जो डिज़ाइन बनता है ये यहाँ पे हम कट करेंगे डेढ़ इंच के करीब। और ऐसे हम इसकी गोलाई करेंगे। और इससे पहले मैं आपको न्यूज़पेपर पे फिर से बता देती हूँ, ये हमें मोहरी कट करनी है। यहाँ से हमने आसन का निशान लगाया था और यहाँ पे हमने डेढ़ इंच के करीब निशान लगाया था और एक्स्ट्रा कपड़े को हमने कट कर दिया था, जिसमें से हम बेल्ट निकालेंगे। अब हम इसकी cutting करेंगे। पहले हमने मोहरी कट की है और इसके बाद हमने ये आसन कट किया है और फिर हम जो डेढ़ इंच पे हमने निशान लगाया था वो हम कट करेंगे। और इस तरीके से हमने इस dhoti salwar की cutting कर ली है। और इसके बाद हम बेल्ट निकालेंगे। सबसे पहले हमने कपड़े को फोल्ड किया है और इसकी लेंथ हम दस इंच ले रहे हैं। ऐसे दस इंच पे हमें पूरे पर ही निशान लगाने हैं। सिल के तैयारी हमारी आठ इंच की होगी और वैसे टोटल जो हमारी बेल्ट की चौड़ाई है वो अड़तालीस इंच है। तो हम जो पहला हम बेल्ट को दो हिस्सों में काटेंगे, वो मैं आपको आसान तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले हमें बेल्ट की जो फ्रंट की चौड़ाई लेनी है वो हम ले रहे हैं पच्चीस इंच और सिल के तैयारी चौबीस इंच की होगी। और ऐसे ही बैक की बेल्ट भी हम पच्चीस इंच ही लेंगे, सिल के तैयार वो चौबीस इंच की करनी है और चौबीस चौबीस अड़तालीस इंच की हमारी ये बेल्ट सिल के तैयार होगी। ऐसे हमने cutting कर ली है। जो हमारा बैक का पर्दा है बेल्ट का वो कम है तो उसमें हम अलग से कपड़ा जोड़ लेंगे।
और टोटल हमने इसकी लेंथ 25 इंच ली है, सिल के तैयार 24 इंच की होगी। और ऐसे ही बैक की बेल्ट भी हमें 25 इंच ही लेनी है और सिल के तैयार हम 24 इंच की करेंगे। और हमने ये बेल्ट की cutting कर ली है और हमारी टोटल dhoti salwar की cutting हो गई है। इसके बाद हम पर्दे को अलग करेंगे और ये हमारा बैक पर्दा है। ये हमारे दो पर्दे हैं, बैक और फ्रंट तो बाद में ही होगा। ये हमारे दो पर्दे हैं और सबसे पहले एक पर्दे को हमें फ्रंट की बेल्ट पे लगाना है, जोड़ना है। तो उसके लिए हमें बेल्ट को ऐसे फोल्ड करना है और फोल्ड करके हम सेंटर पॉइंट पे कट करेंगे। और जो हम ये कट कर रहे हैं ये हमारा साइड में आएगा और जो हमारी साइड है इधर की एक साइड हमारी फ्रंट रहेगी और एक हमारी बैक साइड रहेगी। और सबसे पहले हमें इसे सिंगल करना है जो हमने पार्ट्स लिए हैं। और जो ये तिरछा हिस्सा है ये हमारा कट पे आएगा और ऐसे हम इसमें चुन्नटें भरेंगे। और ये हमारा एक तो हमारे बैक साइड रहेगी आसन की और एक फ्रंट साइड रहेगी। ऐसे एक पर्दे को हमें सेम ऐसे ही सिल के तैयार करना है। ये मैं आपको बहुत आसान तरीके से बता रही हूँ, इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। और ऐसे हमने इस dhoti salwar की cutting की थी। अब मैं आपको इसकी stitching करने का तरीका बता रही हूँ, किस प्रकार से stitching करनी है। देखिए ये हमारी बेल्ट है और ये हमारा सेंटर पॉइंट है इस बेल्ट का जो साइड में आएगा, और एक फ्रंट साइड रहेगी बेल्ट की और एक बैक साइड रहेगी और ये हमारा सेंटर रहेगा। सेंटर पे हमें इस कट को रखना है और एक आसन हमारा इधर की साइड में आना है। और सबसे पहले हमने बेल्ट को लिया है और इसे सीधी तरफ से रखा है, ऊपर से हमने इस कपड़े को उल्टी साइड में रखा है। और रखने के बाद हमें सिंपल दो इंच पे सिलाई करनी है और इसके बाद हमें इसमें चुन्नटें भरनी है। और चुन्नट जो हम भरते हैं उनका डायरेक्शन हम दूसरी तरफ करते हैं dhoti salwar में ऐसे। और इस तरीके से हमें ये चुन्नटें भरनी है जो हमारा कट था वहाँ तक। सेम ऐसे ही हमें ये कट तक चुन्नटें भरनी है।
देखिए ये चुन्नटें हमने यहाँ तक भरी हैं ऐसे। और जो हमने ये गोलाई की थी हमें हाफ इंच छोड़ देना है। और जो हमने ये गोलाई की थी कपड़े की डेढ़ इंच पर, इनकी हमें छोटी-छोटी चुन्नटें बनानी है ऐसे। और बनाने के बाद इसे हमें कट पे रखना है ऐसे। जो हमारा ये कट है यहाँ पे हमें इन चुन्नटों को ऐसे सिलना है। ये हमारा डिज़ाइन आता है यहाँ पे। और इसके बाद जो हमारे प्लेट्स हैं इनका डायरेक्शन हम अपनी तरफ करेंगे। पहले हमने दूसरी तरफ किया था, अब इनका डायरेक्शन हमें अपनी तरफ करना है। और इसी तरीके से हमें इसमें पूरे में ही चुन्नटें भरनी है लास्ट तक। मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से dhoti salwar सिलना बता रही हूँ। यदि आपको फिर भी समझने में कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसे हमें इसमें पूरे में ही चुन्नट भर लेनी है और दो या डेढ़ इंच के करीब हमें ये सिंपल कपड़ा छोड़ना है और ऐसी सिलाई लगानी है। और इस तरीके से मैंने इसमें पूरे में ही चुन्नटें भर ली हैं और ये हमारा एक पर्दा तैयार हो गया है। ये हमारा डिज़ाइन आएगा dhoti salwar में। और सेम ऐसे ही हम दूसरा पार्ट्स तैयार करेंगे इसका। और इससे पहले जैसे कि ये हमारा डिज़ाइन है ये साइड में आएगा। और अब हम इसके ऊपर जो बेल्ट है इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। वो हम फिनिशिंग के लिए भी लगाते हैं और जल्दी से हमारी salwar उधड़े नहीं उसके लिए भी लगाते हैं। ये जो हमारा कपड़ा है इसे हमें ऊपर की तरफ करना है जो, और ऐसे हम पूरे में ही सिलाई लगाएंगे एक। देखिए एक पर्दे को मैंने तैयार कर लिया है और ऐसे ही सेम आप दूसरे पर्दे को तैयार करें। एक पर्दा मैंने आपको तैयार करना बताया था, दूसरा आप तैयार कर लें। देखिए मैंने एक पर्दा तैयार कर लिया था और दूसरा भी। और इस पर्दे को हमें नीचे वाले पर्दे को सीधा रखना है और इसके बाद इस पर्दे को हमें उल्टा रखना है। और रखने के बाद जो हमारा बैक साइड है आसन, उसे हम ऐसे रखेंगे और बेल्ट से ही हम नीचे तक इसमें सिलाई लगाएँगे। इसमें हमें पूरे में ही सिलाई लगानी है बैक आसन पर। अब ऐसे हमें रखना है और लास्ट तक बैक पर हम ऐसे ही सिलाई लगाएँगे। जो हम आसन सिल रहे हैं इसे हम पूरा ही सिलेंगे बेल्ट से लेकर लास्ट तक। और इसके बाद जो हमारा दूसरी तरफ का आसन है उसमें हम दो इंच के करीब छोड़ना है, हम बेल्ट बनाएँगे। इसमें हम बेल्ट अब बना रहे हैं और वीडियो में मैं पहले ही बेल्ट बना बनाना बताती हूँ। और हम दो इंच पे करीब एक कपड़ा छोड़ देंगे और इसके बाद जो हमारा कपड़ा बचता है उस पर हम सिलाई लगाएंगे। हमने ये सिलाई लगा ली है और इसके बाद जो हमारा ये कपड़ा है, जो हम डोरी वाला हिस्सा बनाते हैं, इसे हम फोल्ड करेंगे। पहला फोल्ड करते हैं हम ऐसे और फिर एक और फोल्ड करते हैं और फोल्ड करने के बाद हम इस पर सिलाई लगाएंगे। और सिलाई लगाने के बाद उस फिर दूसरी साइड में सिलाई लगाएंगे हम। और इसके बाद हम बेल्ट फोल्ड करेंगे और पहला फोल्ड हम हाफ इंच पे करेंगे और दूसरा फोल्ड हम एक इंच पे करेंगे। तो टोटल हम इसे डेढ़ इंच फोल्ड करेंगे और हाफ इंच हमारा ये सिलाई में चला गया है नीचे की साइड में, तो दो, दो इंच हमारी बेल्ट फोल्ड हो गई है। और जैसे कि हमने शुरुआत में हाफ इंच फोल्ड किया था, उतना ही हमें लास्ट तक फोल्ड करना है, इससे फिनिशिंग आती है और बेल्ट अच्छे से फोल्ड हो जाती है। कम ज़्यादा नहीं करना, कम ज़्यादा करने से फिनिशिंग नहीं आती है और झोल आ जाता है। ऐसे ही हमें पूरी बेल्ट को फोल्ड करना है। और ऐसे हमने इसमें बेल्ट तैयार कर ली है बना के। और इसके बाद अब हम मोहरी बनाएंगे। ये हमारा साइड का डिज़ाइन है। अब हम मोहरी बनाएंगे और मोहरी बनाने के लिए मैंने बुकरम ली है और इसके ऊपर कपड़े को रख के सिल लिया है। कपड़े की लेंथ ज़्यादा लेनी है और बुकरम आप जितनी भी चौड़ी मोहरी बनाना चाहती हैं उसी के अनुसार लेनी है। और जो हमने इसकी चौड़ाई ली है बुकरम की, वो दो इंच हमने एक्स्ट्रा ली है। और इसे एक्स्ट्रा हमने इसलिए ली है क्योंकि नीचे हमारी जो salwar है इसकी लंबाई कम है और ऊपर ज़्यादा हो जाती है, इसलिए हमने दो इंच ली है। और ऐसे रख के हमें सिलाई करनी है। salwar के कपड़े को हमें सीधा रखना है और इसे हमें ऊपर से उल्टा रखना है।
और ये हमने हाफ एक इंच के करीब बुकरम निकाल के सिली थी, क्योंकि ये ऊपर सही आएगी, क्योंकि नीचे चौड़ाई कम है, ऊपर ज़्यादा है, इसलिए हमने एक इंच के करीब बुकरम को हमने बाहर की तरफ किया था, तब सिलाई लगाई थी। और इसे फोल्ड करके हमने एक सिलाई लगाई है। और देखिए ये ऊपर से बिल्कुल ठीक आई है, नीचे से कम चौड़ाई थी, ऊपर से ज़्यादा है। और इसके बाद हम इसे ऐसे सीधा करके दो तीन सिलाई लगा लेंगे। और यदि आप डिज़ाइनर मोहरी पहनना चाहती हैं तो आप इसमें डिज़ाइन बनाएं। और इस तरीके से हमें दो तीन सिलाई इसमें लगा ली है। ऐसे हमने इसमें दो तीन सिलाई लगाई हैं। और जो हमारी एक्स्ट्रा बुकरम है इसे हमें ऐसे कट करना है। और ऐसे हमें दूसरी मोहरी भी बना के तैयार कर लेनी है। एक मोहरी हमने आपको बनाना बताया था। इसके बाद हमें इसे फोल्ड करके रखना है। और फोल्ड करके हमारी मोहरी तेरह थी और उसका हाफ हुआ साढ़े छः इंच, तो हम साढ़े छः इंच पे एक निशान लगाएंगे। और ऐसे ही हम दूसरी मोहरी में भी लगा लेंगे। और यदि आप ज़्यादा चौड़ी मोहरी पहनना चाहती हैं तो ये मोहरी वाला हिस्सा आपको अलग से लगाना पड़ेगा और जो हम लेंथ लेंगे वो इसमें कम कर देंगे, जितनी बड़ी आप मोहरी लगाना चाहती हैं। दो इंच की मोहरी यदि आप अलग से लगाना चाहती हैं तो ऐसे ही लेंथ में दो इंच कपड़ा कम कर दें और ऐसे आप बड़ी मोहरी भी बना सकती हैं। यही तरीका है यदि आप चौड़ी मोहरी पहनना चाहती हैं तो उसका। और इसके निशान हमने लगा लिए हैं और निशान लगाने के बाद हमें पूरे में ही ये सिलाई करनी है। ऐसे हमें इसे रखना है और रखने के बाद हम इसमें पूरे में ही सिलाई लगाएंगे। और ये जो हमारी आसन की सिलाई है ये एक दूसरे के ऊपर आनी चाहिए, तभी salwar अच्छे से बन पाएगी। और इसके बाद हमें ऐसे ही लास्ट तक सिलाई लगानी है। देखिए इस तरीके से मैंने इसमें पूरे में ही सिलाई लगा ली है और इस तरीके से मैंने इस dhoti salwar को सिल के तैयार कर लिया है। यदि फ्रेंड आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.